बूर आप्टेनून जैभीन मेरा नाम है प्रिती और मैं आपका मैस के लास में सवागत कर रही है तो आपको जैसे की पता ही है कि हम लोग कौन सा चाप्टर कर रहे थे लास्ट टाइम मतलब कल वाले ही लेक्चर में हमने ताइम एन डिस्टन्स यह आपको स्टार्ट किया इसका मैंने इंट्रोड़क्टरी पार्ट आपको बताया था अभी हम इसका थोड़ा सा आगे चलेंगे और थोड़े डिफ्रेंट टाइप के इसमें से ही क्वेस्टन्स दिखेंगे जैसे की आपको इंट्रोड़क्शन मतलब क्या है इसमें क्या रहता है यह सब तो आपको पता ही था कि स्पीड, टाइम, डिस्टन्स यह बहुत में चीज़े होती है इसमें और उसमें उसका फॉर्मूला भी बताया था मैंने स्पीड इस इक्वल टू डिस्टन्स अपॉन टाइम इसमें एक इन्वर्स रिलेशन की बात की थी मैंने जो कि होता है स्पीड एंड टाइम में इन्वर्स रिलेशन होता है ठीक है इन्वर्स रिलेशन यह कैसे देखते है हम लोग कि यह दिखें यह फॉर्मूला आप लोग को ठीक से पता है अभी इन्वर्स मतलब क्या यहां पर अगर आप टाइम के जगा पर स्पीड लिखो तो स्पीड के जगा पर टाइम लिख सकते हैं मतलब क्या होगा तो टाइम इस इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड इसे भी लिखा जा सकता है तो इसमें एक इन्वर्स रिलेशन आता है अभी इसका काम आपको आज के आज का जो हमारा पार्ट हम लोग सीखने वाले हैं उसमें आपको यह हैर्प की रहेगा देलिशन जो मैने बताया था तो डिस्टेंस कैसे कैसे मेजर होता है जैसे कि हां पर देखे किलो मीटर मीटर मायल मेंस में बताते हैं time जो है वो hours और seconds में बताते हैं and speed जो है speed कहाँ पर होते तो km per hour, miles per hour और meter per second इसमें होता है तो आप लोग को ये भी idea है ना कि अगर इसको convert करना है मतलब km per hour से हमें करना है meter per second में तो कैसे करेंगे तो इसको multiplied by 5 by 18 करेंगे और अगर meter per second से हमें km per hour में करना है तो इसको multiplied by 18 divided by 5 इससे multiply किया जाता है तो ये भी मैंने आपको कल बताया था just a revision अभी average speed कैसे find out करते हैं तो मैंने इसका आपको formula बताया था average speed मतलब क्या basically जो total distance cover किया है divided by total time taken कितना distance कितने total time में cover किया है तो ये होती है average speed इसका formula है simply 2mn divided by m plus n ये आपको ध्यान में रखना है examples में आप कैसे इसको apply कर सकते हो ये आपको आज पता चलेगा ठीके तो हमारे पास अभी एक example है at the beginning पहले इसके साथ हम लोग start करने वाले ठीक है तो जैसे कि question है question में क्या बता गया है walking at walking at 3 by 4 off feet usual speed a man is 15 minute late अब यहां पर लेट और टाइम पर रहना इसका एक concept है अब आपको पता है कि हम अगर मानलो कि मुझे अभी मैं अगेन वही example दूंगी अगर मुझे नालंदा से bus stop तक जाने के लिए मुझे time लगता है आधा गंटा walking के लिए usually मतलब जो मेरा usual speed है कि मैं जितना speed से अभी usually चलती हूं उससे मुझे कुछ आधा गंटा लगता है 30 minutes लगता है लेकिन मैं अगर उसको speed कम करती हूं मेरा usual speed से अगर मैं speed कम करूंगी तो मैं late हो जाओंगी तो मुझे मैं किती मतलब कुछ मिनिट से में late हो जाओंगी या फिर मुझे कुछ टाइम जादा लगेगा ऐसे मैं बोल सकती हूं अगर मैं speed बढ़ाती हूं तो मैं जल्दी पहुच जाओंगी तो इसी बारे में यह question है तो यहां पर क्या पुछा है walking at 3 by 4 of its usual speed a man is 15 minute late मतलब अगर पहले कुछ पान लेते हैं कि यह पूरा उसका speed है यह कितना speed है तो 60, 60 km per hour ऐसे मान लेंगे ओके अभी इंसान की इतनी नहीं होती लेकिन ठीक है हम लोग मान लेते हैं तो 60 km per hour यह speed है इन्होंने जैसे बताया कि 3 by 4 of its usual speed तो अभी यह जो 60 है इसका 3 by 4 क्या होगा 3 by 4 of 60 यह क्या होगा 15, 35, 45 मतलब अगर 45 km per hour से चलता है वो मैं तो वो कितना 15 मिनिट लेट हो रहा है मतलब कुछ टाइम वो लेट हो रहा है यहां पर बताया है कि 15 मिनिट लेट हो रहा है तो इन्होंने पुछा है find the usual time to cover the journey तो उसको हमेशा मतलब usually उसको कितना टाइम लगता है वो journey cover करने के हूँ और अगर नहीं कुछ समझ में नहीं आते हैं या कोई भी point आपको clear नहीं है तो आप freely मुझे पूछ सकते हैं ठीक है तो इसका answer देखेंगे अब जैसे आप लोग को पताए यहां पर distance कितना है तो distance अभी जैसे मैंने बताया था वो fix है तो distance is fixed here सब एक constant distance है और उसमें distance को हम क्या लिख सकते है तो distance b distance मान लेते है कि यहां पर d है ओके आपको formula पता है speed is equal to distance upon time इसी का मतलब क्या होता है distance is equal to speed into time तो यहां पर है distance distance is equal to speed multiplied by time ठीक है तो distance क्या होगा अभी हां पर speed क्या बताईगे है 3 by 4 of its usual speed मतलब 3 by 4 इसके हमेशा की speed का तो यह है speed okay multiplied by time कितना लगता है तो time लगता है 15 minute late मतलब यह जो हमेशा का time है जो time है इससे 15 minute जादा लगता है तो 15 minute मतलब कितना एक घंटा एक घंटे मेंसे 15 minute तो एक घंटे के लिए मैंने यहां पर 60 minute ऐसे बता है क्योंकि 15 minute divided by 60 minute ठीक है तो मतलब इतना time वो लेट हो रहा है तो यह हमारे पास से just equation अभी बन गया है अभी आपको दिख रहा है कि यह left hand side है और यह है right hand side ठीक है इसको क्या करेंगे हम लोग जैसे कि आपको पता है distance यह है distance और यह भी तो यह distance के equal में आ जाता है मतलब यह भी equal to equal to देखे distance is equal to speed into time और distance is equal to 3 by 4s multiplied by t plus 15 by 16 तो basically हम लोग क्या कर सकते हैं यह जो दोनों ही चीजे हैं मतलब मैं हापे number लिखूंगे यह one number यह two number इसको equate कर सकते हैं left hand side is equal to right hand side तो क्या होगा यह अगर लिखते है distance का equal to में क्या था speed into time is equal to यह लिख लेंगे यहाँ पे क्या होगा 3 by 4s multiplied by t plus 15 by 16 तो अब मैं यहाँ पे क्या करूंगी speed into time के जगावे में just s into t ऐसे लिख लेते हूं multiplied by t तो यहाँ पे क्या होगा यह जो भी s, s है वो cancel कर सकते हम लोग s यह cancel किया जा सकता है ठीक है तो अभी बचा क्या है यहाँ पे तो t बचा दूसरे तरफ क्या है 3 by 4 multiplied by t plus अभी यहाँ पे division क्या जा सकता है 15 मतलब 1 by 4 ठीक है तो t plus 1 by 4 ऐसे यहाँ पे हुआ है तो इसको हम लोग क्या करेंगे multiply कर लेते हैं इस तरफ तो यह होगा 4t is equal to अभी 3 को यहाँ पे multiply करें 3t plus 3 okay यहाँ पे multiplication होगा 3 by 4 हो जाएगा यह तो अब यहाँ पे और क्या कर सकते हैं तो इसको इस तरफ अगर पर करेंगे तो 4t minus 3t is equal to 3 by 4 अब यहाँ पे देखे 4t minus 3t क्या होगा यह होगा बेसिकली t is equal to 3 by 4 और 3 by 4 अगर यह time में क्या होता है 3 by 4 अवर तो 3 by 4 अवर मतलब क्या 45 minutes तो यह इसका right answer होगा कि उसको usually कितना time लगेगा find the usual time to cover the journey तो उसको usually इतना time लगता है 45 minutes ठीक है किसी को समझ में नहीं आया कुछ पूछना है तो आप बता सकते हैं के अनिता प्रिया मुकूल चलो होब करते हो अपके समझ में आ गया है अगर किसी को कुछ भी चीज में डाउट है तो आप पूछ सकते हैं मैं आपको वह point clear करने की कोशिश करूँगी फिर से कोई calculation में या फिर और कोई जगा पर नहीं समझ में आच्छा ठीक है repeat कर दे दुए एक बार देखिए सबसे पहले तो ओके ओके ठीक है इसको फिर से देखते हैं क्या आपको question समझ में मुझे बताईए कि question clear है क्या मैंने आपको explanation दिया अब जैसे कि देखिए walking at 3 by 4 of its usual speed कोई एक person एक man है जो कि उसकी speed का थोड़ा सा कम speed में चल रहा है पहले वो अगर 60 की speed में चलता था अब वो 45 की speed में चल रहा है और वो यहां पे लेट हो रहा है 15 minutes से मतलब वो अब उसको पहले जितने time में पहुचता था अब उसको बहुत जादा थोड़ा सा time लग गया थोड़ा जादा time लग रहा है तो उसका इन्होंने जो बता है कि उ गनरली उसको वहां तक पहुचने में उसको कितना time लगता है यह पूचा है usual time मतलब जो हमेशा वाला time है उसका तो हम लोग अभी distance की बात देखिए यहां पर कोई भी distance नहीं बता है लेकिन हाई नोंने speed बताई है और कितना time late है बस वो चीज़ बताई हमें तो हमें इनको यह बताना है अभी कि usual time मतलब हमेशा उसको कितना time लगता है क्योंकि 15 minutes late है लेकिन कितना fix time तो होगा क्या अच्छा उससे जाधा late हो रहा है जैसे अगर मुझे हमेशा जाने के लिए आधा घंडा लगता है और मैं आज बोलती हूं कि मुझे 15 minutes late हो रहा है तो मतलब कुछ तो पहले का time होगा तो इसी के बारे में question है तो यहां पर मान लेते हैं कि हमारे पास एक distance है distance को रखेंगे fix distance है मतलब को एक distance मान लेते हैं तो उसको distance की जगापे में डी लिखूंगे लिटे distance भी इसका आपको फॉर्मूला पता है distance is equal to speed into time यह कैसे आए आपको आइडिया होगा speed is equal to distance upon time तो distance is equal to speed into time होगा राइट और हमारे पास अभी जैसे कि उन्होंने बता है question में क्या बता है तो distance d is equal to 3 by 4 of its usual speed मतलब यह है 3 by 4 of its usual speed मैं जो लिख रही हूँ और जो बोल रही हूँ वो चीजों के उपर आपको at a time ध्यान रखना है कि मैं क्या बोल रही हूं क्या लिख रही हूँ तो आपको clear होगा कि distance जो है उसका क्या होगा speed multiplied by time तो usual speed कितनी है अभी इन्होंने जो speed की बात की है 3 by 4 of its usual speed मतलब अगर इनकी पहले की हमेशा की speed अगर 60 रहती है तो उसका 3 by 4 क्या होगा उसका 3 by 4 क्या होता है देखिए 3 by 4 of 60 क्या होता है यह 15 3 चा 45 तो मान लेते हैं कि ऐसा कुछ 3 by 4 speed है okay multiply multiply as it is लिख लिए अभी time क्या है तो time जैसे की इन्होंने बता है 15 minutes late मतलब यह जो t है यह usual time है यह हमेशा का time है ठीक है मैं बाकी का मिटा देती हूं यहां से तो आपको confusion नहीं होगा उस्टी में यहां पर लिख रहे हो टी इस यूजवल टाइम हम तो यह है यूजवल टाइम मतलब टी तो उसके उपर कितना time जादा लग रहे 15 minutes late हो रहा मतलब 15 minutes और लग रहे हैं अभी 15 minutes है वह कहां से लेते हम लोग 15 minutes out of 60 minutes क्योंकि एक घंटे में से हम लोग 15 minutes मिले हैं है न तो यह तो पहले का time है उसमें और थोड़ा सा जादा time लगना मतलब 15 minutes अगर पहले मुझे एक घंटा लगता था मतलब 60 minutes लगते थे और उसमें अब मुझे 15 minutes जादा लगे तो अब कितना time लगता है वो लगता है 75 अगर मैंने speed कम की तो मुझे जादा time लगेगा अगर मैंने speed बढ़ाई तो मुझे कम time लगेगा पहुचने के लिए तो यह यहां तक था अब यहां पर क्या किया मान लेते हैं कि यह equation 1 है और यह equation 2 है तो हम लोग क्या करते हैं यहां पर equation 1 and equation 2 तो यह दोनों ही अगर same लेके आते हैं मतलब equal करते हैं दो क्या होगा यह speed multiplied by time क्या आप लोग ने कुछ notice किया दिखें यहां पर भी distance है और यहां पर भी distance है यहां पर distance का मतलब is speed into time यहां पर distance का मतलब है यह दिखें मान लेते हैं A is equal to B और A is equal to C ठीक हैं अभी A का मतलब B भी है A का मतलब C भी है तो क्या ऐसा नहीं होगा कि B is equal to C है ना ये भी होगा तो इसी लिए हम लोग ने यही idea यहाँ पर follow किया है कि यह अगर मान लेते हैं A है इसके equal to में यह B आ रहा है यह C आ रहा है तो of course B is equal to C होगा तो इसी तरीके से हम लोग इसको solve करते हैं इसको equal में लेके आते हैं तो इसी लिए यहाँ पर क्या होगा यह speed into time तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ s into t मतलब speed into time is equal to अभी यह लिखेंगे यह जो मैंने बताया था आपको C A is equal to B B is equal to C यह बात ध्यान में रखें 3 by 4 s multiplied by t plus 15 by 60 दोनो equation equal क्यों किये मैंने आपको समझ में आया equal करने का reason क्योंकि वो दोनो ही distance के equal में आते हैं अब इसको simplify किया जा सकता है तो सबसे पहले में क्या कर से तो यहाँ पर देखो right hand side left hand side दोनो ही इसमें s है मैं s को divide में हटा सकते हूँ मतलब division में वो cancel हो गया अब मेरे पास क्या बचा है तो t is equal to यह 3 by 4 multiplied by t plus 15 by 60 15 upon 60 मतलब क्या होगा 1 by 4 यह t is equal to 3 3 by 4 ठीक है यह आपको समझ में आ गया अभी यह 4 को हम लोग इस तरफ multiply कर सकते तो यह हो जाएगा 4 t is equal to 3 multiplied by t plus 1 by 4 अब यहां पर क्या हो रहा है यह जो 3 है यह दोनों के साथ ही multiply हो रहा है ना तो यहां पर हुआ 3 t plus 3 multiplied by 1 by 4 मतलब क्या होगा 3 by 4 हो जाएगा यह थोड़ा सा steps बढ़ा के बता रही हूँ क्योंकि बाते clear हो तो मैं इसी को इस तरफ लिखरे हूँ 4 t is equal to 3 t plus 3 by 4 ठीक है 4 t यह अगर इस तरफ transfer होता है तो क्या होगा minus 3 t is equal to क्या बचाब यहां पर 3 by 4 4 t minus 3 t क्या होगा यह तो हो जाएगा simply 1 t 1 t मतलब t is equal to 3 by 4 hours 3 by 4 hours है यह time 3 by 4 hours है तो 3 by 4 hours का time मतलब क्या होता है तो time is equal to 45 minutes ठीक है या फिर आप बताईए अगर अभी भी clear नहीं है या कोई particular step में आपको confusion है तो वो बताईए तो क्लियर है ठीक के थैंक्यू अनिता बाकी लोग भी बताईए कि आपको clear है चलो hopefully है आपको मैं आगे बढ़ती हूँ यह हमारा next question है अभी question 5 अगर आप लोग को लगता है कि आपको भी आता है और solve कर सकते तो मेरे साथ ही आप लोग भी solve करना start कर सकते ठीक है मुझे answers आएंगे तो अच्छा लगेगा तो यह next question है हमारा यहां पर बताया है कि a man travels from city A to city B at the speed of 90 km per hour तो एक इंसान एक man है जो कि city 1 से city B तक जा रहा है यह मान लेते हैं city A और यह है city B तो यहां से यहां तक वो man जा रहा है at the speed of 90 km per hour and returns back at the speed of 60 km per hour तो जब यह A से B तक जा रहा था उसका speed था 90 km per hour लेकिन जब वो return आ रहा था तो उसका speed था 60 km per hour अब क्या question देखके आपको कुछ समझ में आ रहा है यह speed 1 और यह speed 2 यह return आने का speed कितना था 60 km per hour question में पूछा है what is his average speed during the entire journey तो पूरी journey के time अब उसका average speed क्या रहा होगा average speed निकालने के लिए मैंने आपको क्या formula बताया था average speed के लिए हमारे पास formula है equal to 2mn divided by m plus n यह formula था रही तो average speed निकालने के लिए भी यहां पर क्या होगा 2mn 2 तो मान लेते हैं यह M है और यह N है 2 multiplied by m मतलब 90 n मतलब 60 divided by 90 plus 60 क्या हुगा यह हुगा 180 multiplied by 6 यहां पर हुगा 150 यह 00 क्यांसल हो जाएगा 35 यहां पर 36 यहां पर 15 36 यहां पर 15 36 यहां पर 15 36 यहां पर यह हो जाता है 12 यह 16 12 multiplied by 6 72 km per hour यह इसका right answer होगा average speed average speed के लिए average speed के लिए average speed के लिए यह formula है हमारे पास आप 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 इस बिलकुल सही है अनुजा ने जो answer बता है बिलकुल सही है absolutely right गोपाल आपको कुछ problem है 75 72 km per hour आपने कुछ अलग answer लिखा था क्या delete कर दिया anyways I hope I hope question clear है क्या सब लोग को समझ में आ गया अ छलो ठीक है next question दिखेंगे question 6 है हमारे पास अभी यहां पर क्या बताया गया है a car travels from P to Q at a uniform speed अभी uniform speed मतलब क्या speed constant है gopal आपको अनिता से बात करनी है यहां पर पढ़ाई चल रही है किसी के साथ बात करने का कुछ platform नहीं है सो प्लीज आप अगर class करना चाहते है तो class करिए वरना messages मत डाले तो एक car travels from P to Q at a uniform speed तो एक constant speed पे चल रही है car जो P से होके Q तक जा रही है ठीक है जहां पर उसका speed था 80 km per hour तो यहां पर मान लेते है यह P और यह है Q ठीक है यहां पर speed था कुछ 80 km per hour का और इन्होंने और बताय है कि and a distance from Q to R at a uniform speed of 120 km per hour तो Q से होके अभी R तक भी जा रही है जिसमें उसका speed था 120 km per hour ठीक है what is the average speed for the entire journey अभी यहां पर again average speed क्या है वो कुछी है entire journey मतलब यह P से होगे R तक की पूरी journey के लिए ठीक है तो if the ratio of distance between PQ and QR is 2 by 3 तो अभी यहां पर distance इन्होंने बताय है कि इसका ratio कुछ इस तरीके से PQ to QR क्या होगा मतलब P से Q एक मिनिट में यहां पर simple line बनातू हाँ हाँ इसके कितने पांच division होंगे हाँ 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 तो यहां पर अगर P है यहां पर होगा Q जिसमें देखिए 1 & 2 यह है 2 और क्या बताया कि QR का जो है वह 3 आता है तो यहां से Q से होके R तक यह आता है 3 कुछ इस तरीके से यह हमारा पूरा distance समझ लेता है ठीक है यह चोटी सी डायग्राम के थूँ हम लोग कोशिश करेंगे यह questions all करने की तो यह तो distance था अब इसके आगे हम लोग क्या बता सकते हैं तो जैसे की question में बोला है a car travels from P to Q at a uniform speed of 80 km per hour तो अगर इसने इतना distance cover किया है तो इसको speed कितना था 80 km per hour का लेकिल and the distance from Q to R तो Q से R तक जाने के लिए इनका क्या speed था तो यह था 120 km per hour तो हमें चाहिए है यहां पर average speed exactly कितना रहा होगा if the ratio of distance between PQ and Q is 2 is to 3 तो हमने overall इस diagram में पूरा लिख लिया है अब questions all करते हैं तो अब यहां पर हम पहले कोशिश करेंगे कि time निकाल ले कि time exactly इनको कितना लग रहा है क्योंकि हमारे पास distance है मतलब distance के लिए brief idea है हमारे पास और एक speed का idea है कि हाँ speed हमें confirm बताई गए है तो हम यहां पर time find out करेंगे तो time required to cover the distance P to Q मतलब यहां से होके यहां तक का distance के लिए time कितना लगा होगा तो यह time लगेगा अभी time का आपको पता है कि speed is equal to distance upon time या time is equal to distance upon speed तो यह जो distance है इसको मान लेते हैं 2x और इसको मान लेते 3x मतलब time कितना लगेगा अगर यहां पर time is equal to distance upon speed रखते हैं तो यह होगा distance कितना है 2x यह पूरा distance divided by 80 km speed कितना था 80 km per hour यह था P Q के लिए अभी same हम लोग को निकालना है Q R के लिए तो time required cover the distance Q R ठीक है Q R find out करने के लिए again same idea कि time कितना लगेगा तो वह भी होगा speed upon distance upon speed होगा तो distance यहां पर कितना आता है यह तो है 3x divided by speed कितना है 120 है तो हमें यह idea है कि अभी time कितना लग सकता है यह time का overall idea है कि यहां पर लगेगा 2x 2x by 80 और यहां पर लगता है 3x by 120 ठीक है अभी average speed के लिए क्या है average speed में क्या होता है यहां पर हम लोग लिखते total distance कितना cover किया है तो total distance covered और यह है total time taken total distance कितना रहा होगा तो total distance देखिए आपको यह पता है मैं highlight करते हूं एक मिनिट करते हूं एक मिनिट करते हैं कि कोई बात नहीं आपको distance समझ में आ गया कि यह जो है यहां से यहां तक यह पूरा distance है तो पहले कितना distance लगा है basically हमें 2x मतलब इतना distance लगा था तो यहां पर में लिखूंगी 2x कितना लगा है 3x तो यहां पर हो जाता है 2x plus 3x divided by total time कितना लिया है तो time तो हम लोग ने already लिखा है देखिए यहां पर क्या लिखा था 2x by 80 time 1 2x divided by 80 plus यहां पर जितना time लगा यह है 3x divided by 120 तो इस तरही के से हमारे पास एक equation तयार है अभी इस equation को हम लोग just simplify करने वाले है तो यह 2x plus 3x क्या होगा यह तो हो जाएगा 5x divided by average speed है speed is equal to hard 5x divided by अब यहां पर क्या होता है तो इसको भी simplify कर सकते है 2 by 80 मतलब क्या होगा 1 by 40 यहां पर 3 by 12 मतलब क्या होगा 1 by 4 तो मतलब इसका ऐसा कुछ होगा x divided by 40 plus x divided by 40 के similar आ गया है यहां average speed का है is equal to 5x divided by अब हम just इसको simply cross multiply करेंगे तो 40x plus 40x divided by 4 4 16 यहां भी 1600 हो गया इसका multiplication 5x multiplied by अब इसको इनवर्स कर सकते है ठीक है 1600 divided by 40x plus 40x क्या होगा यह होगा 80 x कैंसल यह 00 भी cancel कर लेते है यह 2016 तो बचा है यह 20 okay 20 multiplied by 5 just बचा है 5 multiplied by 20 होगा यह 100 तो यह 100 किलोमेटर पर अवर इसका यह इसका average speed होता है तो यह आनुजाने का answer पता है बिलकुल सही है 100 किलोमेटर पर अवर किलोमेटर पर अवर किलोमेटर पर अवर कि बिलकुल सही है समझ में आया सबको कि किसी को डाउट है या कुछ पूछना है कि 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 करते हैं आप लोग को समझ में आया फिर भी अगर किसी को डाउट लगता है आपको कुछ समझ में नहीं आई हो तो आप पूछ सकते हैं रिपीट करूं कि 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 तो इसка पहले तो रेशयो बताएँगी पी कि कि क्या रिशयो पी से क्यों का रीशयो मतलब क्यों क्यों कि क्योत की सब्सक्राइब अब एक कॉंस्टन रहेगा पी से क्यों तक तो वह स्पीड कितना होगा 80 km per hour का स्पीड होने पता है जैसे कि मैंने यहां पे लिखा है देखिए यहां पे मैंने लिखा है तो 80 km per hour के स्पीड से गई जब उसको पी से क्यों तक जाना था अब मैं इसको अगर मान लेती हूँ कि अच्छा P मतलब वर्धा है फिर उसके बाद में Q मतलब नाकपूर है तो ये क्या हुआ है वर्धा से नाकपूर तक जाने के लिए उसका कुछ 2 का डिस्टेंस है तो नाकपूर से वो शायद भंडारा तक जाता है अब ये मैं आपको बता रही हूँ ठीक है तो नाकपूर से भंडारा का डिस्टेंस ये कुछ 3 के बराबर होगा है ना तो वर्धा से नाकपूर जाने के लिए इसको लगा 80 किलोमेटर का 80 का स्पीड और क्यूर से मतलब नाकपूर से भंडारा जाने के लिए इसको लगा 120 किलोमेटर पर अवर का स्पीड तो हमें यहाँ पे पहले तो क्या डिस्टेंस दिया है थोड़ा बहुत आइडिया है डिस्टेंस का और हमें स्पीड तो क्लियरली दिये है कि अच्छा इसको कि P से Q तक जाने के लिए 80 का स्पीड उस किया है और Q से R तक जाने के लिए 120 का स्पीड उस किया है तो यह तो हमें पता है तो इन्होंने जो पुछा है कि average speed क्या है अब average speed क्या होता है मैंने आपको अल्रेड़ी बता दिया था average speed मतलब क्या है total distance covered divided by total time taken यह आपको formula बताया था और यह भी आपको एक fact बताया था इसके बारे में ठी के total distance cover divided by total time taken यह हुता है तो हमें पहले चाहिए है कि पहले हमें speed पता है यहां पे question में speed दी है और थोड़ा थोड़ा बहुत distance का भी idea दे है लेकिन हमें time कितना लगा वो नहीं बताया है यहां से यहां तक जाने के लिए मुझे कितना time लगेगा वो कैसे निकालोंगे मैं मुझे क्या करना पड़ेगा इसका formula यूज करना पड़ेगा कौन सा it is equal to distance upon time या फिर time is equal to distance upon speed यहां पर हुआ है time is equal to distance upon speed का formula तो distance कितना है यहां पर देखिए 2x ठीक है 2x का distance और speed कितना है 80 इसलिए मैंने यहां पर 80 लिखा again same मैंने कहां पर किया q q से होके r तक कर यह निकालने के लिए कि इतना मतलब कितना time लगेगा इसको q से होके r तक जाने के लिए तो वहां पर भी same है कि कितना distance लगता है अभी यह जो distance है यह है 3x यहां पर मैंने लिखा है already 3x क्योंकि हमें यहां पर information दी थी divided by speed क्या था 120 था इसलिए मैंने यहां पर speed 120 लिख लिया कि यह है 120 अब average speed का just simply हमारे पास एक यह statement और formula इसको बोल सकते तो वही है total distance cover divided by total time taken distance कितना cover किया था distance यह लिखेंगे पूरा से p से r तक का distance क्या है बताइए यहां पर 2x से यहां पर 3x मतलब क्या 2x प्लस 3x हो जाएगा राइट तो यह हो गया अब हमेशे यह total time taken क्या होगा यह total time taken कितना time लेगा तो time भी हम लोग ने यहां पर निकाला है यह दिखें यह time है time के equal to में क्या आता है 2x divided by 80 तो मैं वह लिख लूँगे 2x divided by 80 मैंने यहां लिख लिया plus अभी दूसरा time पूरा time पुछा है ना total time कितना लगा है तो हमें यहां पर time कितना qr qr तक का भी time लिखना पड़ेगा तो वह यह time है 3x by 120 तो मैंने वह भी लिख लिया यहां पर 3x divided by 120 तो आप लोग यहां पर देख रहे हूं तो इसके बाद में calculation हुआ है आवरेस पीर के लिए कि क्या हुआ है 2x plus 3x क्या होता है 5x then 2x by 80 क्या होगा तो 1 by 40 हो जाएगा इसका राइट और एक्स तो constant रहेगा तो इसलिए है x by 40 प्लस अभी 3 by 12 भी हम डिवाइट कर सकते है आप लोग को पता है तो यह हो जाएगा 1 by 4 ठीक है मतलब यह होता है sorry 3 by 120 है तो 1 by 40 होता है यह ऐसे तो x by 40 हो जाएगा आगे मैंने इसको simply यह किया है मतलब simplify किया है सॉल किया है इसको आगे तो हमारा आंसर आया है 100 km per hour ठीक है संदेश आपको समझ में आया को पुली next question की दरफ बढ़ेंगे यह हमारा next question है यहां पर क्या है अब देखे मैंने जो अभी city आप बताया था आपको थोड़ा सा तो उसी से related है distance between नाखपूर और हैदराबाद इस 500 km अब मान लेते हैं कि नाखपूर और हैदराबाद के बिज में दिस्टंस है 500 km तो एक कार है, कार A starts from नाखपूर towards हैदराबाद तो एक कार जो है सुभे के 7 बज़े देखिए at 7 a.m बोला है सुभे के 7 बज़े, कार A नाखपूर से हैदराबाद के लिए निकलती है और उसका speed क्या है, at the speed of 60 km per hour दूसरी जगा पे, वाइल कार B starts from हैदराबाद अभी उसी time, मतलब, नहीं sorry, उसी time नहीं यह जो B है, कार B है, वो start करती है है नाखपूर आने के लिए मतलब पहली जो कार थी वो नाखपूर से हैदराबाद जारी यह दूसरी जो है है नाखपूर जारी है, तो अभी इसमें time बताया था, जो नाखपूर से हैदराबाद के लिए निकली वो 7 बज़े निकली और उसी के एक घंटा बाद हाइदराबाद से नाखपूर के लिए निकली है जो कि 8 बज़े ठीक है, at the speed of 50 km per hour, if they are traveling at uniform speed, अभी इसका uniform speed का मतलब है कि वो उनका speed वही है, constant रहेगा, तो 60 km मतलब 60 है, मतलब वही speed रहेगा, तो इसका मतलब है, if they are traveling at uniform speed, at what time they will meet, तो अभी इसको मैं किस तरीके से बता हूँ, अभी यहाँ पे है नाखपूर, और यहाँ पे है है हैदराबाद, ठीक है, यह है इसके बीच का कुछ distance ज निकल रही है नाखपूर से, हैदराबाद के लिए, और हैदराबाद से कार B निकल रही है नाखपूर के लिए, तो अभी यह जो कार A निकली है, कितने बज़े 7 a.m. को निकली है, और यह जो कार B, यह 8 a.m. को निकले है हां से, इन्होंने जो पूछा है, कि अब यह दोनो निकल गए एक दुसरे के तरफ मतलब एक नागपूर के लिए हैदराबाद के लिए तो अब वो कौन सा टाइम होगा जहां पे दोनों कार्स एक जगा पे मिलेगी simply यह question है कि कौन से जगा पे दोन कार एक दुसरे को मतलब यह करती है मीट करते हैं ठीक है तो basically यही question है हमारा ठीक है मैं इसको अभी simply समझाती हूँ यह तो जस्ट इसका idea था अब हम इसको थोड़ा solve करने की कोशिश करेंगे तो I hope आप लोग question समझ में आया हो और इसी के basis पे हम लोग इसको solve करना start कर देंगे तो वही है कि नाकपूर से होके यह है नाकपूर यहां से हैदराबाद के लिए कार निकलती है और इसके बीच में distance है 500 km का अब पहले तो बात करते हैं यहां से कार A निकल रही है यहां से कार B निकल रही है है तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग distance covered by car A कार A जो है वो कितना distance cover करती है पहले यह देखेंगे किस्टेंस कवर्ड बाय कार A इन वन अवर यह हमें कैसे पता चलेगा देखिए कार A का स्पीड इन्होंने यहां पर बता है 60 km per hour है तो मतलब एक घंटे में कितना 60 km बेसिकली यही है ओके एक घंटे में 60 km कवर करती है और यह आपको पता है कि कौन से टाइम पर निकली थी यह निकली थी सुबह 7 बजे तो यह एक घंटे में कितना मतलब अगर 8 बजेंगे तो यह 8 बजे कहां पर मतलब 60 km इसने कवर कर लिया अभी आपको अगर आइडिया होगा तो 8 बजे कार B ने स्टार्ट किया है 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 ठीक है तो पहले तो क्या है यह जो कार A है इसने 60 km कवर कर लिया है डिस्टन्स ऑल्रेडी है ना 60 km जो मैंने यहां पर पता है यह 7 से 8 बजे तो किसने डिस्टन्स कवर कर लिया तो अब क्या है बेसिकली जो पूरा डिस्टन्स था नाखपुर से हैदराबाद का तो कि 500 इसको कवर करना पढ़ रहा है अब उसमें से 60 km इसन लेकिन उसी टाइम पर क्या हुआ है कि यहां पर क्या बोल सकते डिस्टन्स बिट्विन टू कार्स एट एट एम तो यहां पर हम क्या होगा एट एएम तो डिस्टन्स क्या होगा यहां पर अब मैं आपको एक डाइग्राम दिखाती हूँ तो अब आपको पता है कि यह था नाखपुर यहां से इतना कुछ आगे चली गई यहां से 60 किलोमेटर तो कवर कर दिया आठ बज़े तक और अगर यह हैदराबाद से जो की कार निकलने वाली थी कार B वो तो अभी भी वही पर है ना क्योंकि उसने तो आठ बज़े स्टार्ट किया तो अब इनके बीच में कुछ इतना डिस्टन्स बचा है पहले इधर 60 किलोमेटर अल्रेड़ी कार A ने कवर कर लिया तो अब यहां पर जो डिस्टन्स बचा वो है 440 किलोमेटर तो कितने टाइम पर मिलेंगे यह हमें बताना है तो यहां पर आता है अगेर हमारा फॉर्मूला कौन सा फॉर्मूला टाइम रिक्वाइड तो टाइम रिक्वाइड मतलब बेसिकली कितना टाइम लगेगा ताइम का मतलब क्या है डिस्टन्स अपॉन स्पीड क्योंकि यहां पर क्या होगा कि दोनों ही वेहिकल चल रहे हैं तो दो वेहिकल दो अलग अलग जगा से चल रहे हैं कि अभी डिस्टन्स कितना बचा है यह देखिए 440 किलोमेटर से डिस्टन्स बचा है और रिलेटिव स्पीड कितना है तो स्पीड जैसे कि मैंने आपको पता है था एक मैं यहां पर साइड में लिख देती हूं स्पीड ऑफ ए जो की है 60 किलोमेटर पर अवर यह है 60 किलोमेटर पर अवर और स्पीड ऑफ बी कितना है स्पीड ऑफ बी जो है 50 किलोमेटर पर अवर और दोनों ही एक टाइम पर चल रहे हैं है ना तो इसी का मतलब क्या है यह आते है रिलेटिव स्पीड में तो मैं लिखूंगी स्पीड ऑफ ए जो कि है 60 प्लस स्पीड ऑफ बी जो कि है 50 तो क्या होता है यहां पर 440 स्पीड और 8 a.m. कि ना मिला है 4 मिला तो आठ के बाद में 4 टाइम है तो इन्हों ने क्या पूछा इप ट्रावलिंग युनिफॉर्म स्पीड अट वाट टाइम देविल मीड तो आठ बजे के बाद में कितना चार घंटा मतलब 8 प्लस 4 यह होता है 12 आवर्स तो मतलब 12 यह पहुंचेंग यह एक दूसरे को मीड करेंगे एक कॉमन पॉइंट पर ठीक है इसका आंसर आता है 12 नून ठीक है समझ में आए सबको कि संदेश मुकूल अनीता अनुजा अनुजा है कि थोड़ा थोड़ा समझ में आए बताए क्या कौन से पॉइंट पर आपको समझ में नहीं आया है कहां पर प्रॉब्लम है यह बताए आप आपको समझ में नहीं आया है मैं वो पॉइंट क्लियर कर सकती हूं अभी भी कि यह बताए आपको कहां पर समझ में नहीं आया है कि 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 हाँ दिखो एट प्लस पूर यह क्या है दिखिए हमें क्या बताया गया है टाइम रिक्वाइड आफटर 8 एम आट के बाद हमें कितना टाइम और लगा सुबह के 8 बज़े के बाद कितना टाइम ज्यादा लगा यह पूछा है ना तो अगर 8 बज़े यह दोनों ही कार अपने अपने जगा से निकले हैं तो इन्होंने पूछा कि कौन से टाइम पर एक दूसरे को मिलेंगे तो हमारा जो क्वेशन आया था कि चार घंटे बाद मिलते हैं तो आट के बाद अगर चार घंटे गिनोगे तो कितना होगा आट के बाद 9, 10, 11, 12 इसलिए यहाँ पर 12 नून आता है ठीके और जिसको समझ में आप पूछ सकते हैं तो अभी देखिए पाच बच गया है और एक ज़री काम है तो इसलिए हम लोग आगे का क्लास कल कंटीनु करेंगे ठीक है लेकिन मैं आपको कुछ क्वेश्चन्स देना चाहती हो अभी तो वह आप लोग कल सॉल करके लाएंगे तो यह कुछ क्वेश्चन्स हमारे पास इसका आपको होमवर्क करना है यह होमवर्क के लिए स्क्रीन्शॉट ले लिजे मैं आपको यह सब क्वेश्चन्स कल फिर से समझाऊंगी लेकिन आप लोग को आज थोड़ा सा नोट कर लेना है आपको कोशिश करने है इसको करने की अगर कुछ डाउट आते है डेफिनेटली मैं कल आपको आपकी डाउट्स क्लियर करूंगी यह भी होमवर्क के लिए है यह सबी कुष्चन्स अभी होमवर्क के लिए दे लिए अगर है है कि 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 तक जिब्सक्राइब आप होमवर्क के लिए है और मैं चाहत हूँ कि आप लोग यह सॉल करे और कल के क्लास में आप answers के साथ ready हो मतलब at least में आपको समझा पाऊंगी कि मतलब कुछ idea आपको होगा solve करने से पहले है न क्या होता है अगर हम लोग ने कुछ solve कर लिया है और कहीं पर मुझे problem आई है solve करते टाइम और अगर मुझे कोई आगे से समझाता है अच्छा मुझे लगेगा कि हां यहां तक में सही थी और मुझे कहा पर problem गई है solve करने के लिए तो सेम यही है कि आप लोग को भी at least इसको solve करना पड़ेगा try करिए और कल मुझे बताइए चलो ठीक है तो आज के लिए हम लोग wind up करते हैं ठीक है thank you so much